नमस्ते, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Durga Tarot में। और अगर आप मेरे चैनल से पर्सनल टैरो रीडिंग, हवन सर्विसेज और अन्य पूजा सर्विसेज लेना चाहते हैं तो जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, आप कांटेक्ट करके अपने नाम की बुकिंग करा सकते हैं। तो अब हम आते हैं आज की रीडिंग पर। तो आज की रीडिंग है शिव जी का आपके लिए संदेश, ठीक है। तो शिव जी आपसे ये कहना चाहते हैं कि देखो, एक तो ये होता है ना कि आप जब इंसान भगवान से प्रार्थना करता है कि उसको ये चाहिए वो चाहिए, वो तो एक हो गया स्पिरिचुअल पार्ट आपका, है ना, कि आप भगवान से अपनी विश मांग रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हैं, अपनी इच्छा रख रहे हैं कि काश मेरी लाइफ में ऐसा हो जाए वैसा हो जाए, है ना। लेकिन उसके साथ साथ यहाँ पे शिव जी कह रहे हैं कि आपको एक्शन लेना ज़रूरी है। एक्शन मतलब उस विश के लिए काम करना भी ज़रूरी है, है ना। ऐसा नहीं होता है कि आप उस विश के लिए सिर्फ बस विश मांग कर छोड़ दिया, लेकिन आप ये सोच रहे हो किसी दिन आएगा, एक दिन वक्त बदलेगा और आपके लिए चीज़ें हो जाएंगी। यहाँ शिव जी कह रहे हैं आपको फुल अपना हंड्रेड परसेंट लगाकर उसके लिए मेहनत करते जाना है, ठीक है। अब मेहनत क्या है? मेहनत का मतलब यहाँ पे एक तो सिंपल मेहनत, और दूसरा यहाँ पे मतलब ये है कि देखो, अगर चीज़ें आपके विपरीत होंगी, मतलब आप अगर अपनी लाइफ को आगे बढ़ाने ले बढ़ाना चाहोगे तो आपकी और पास कुछ ऐसी घटनाएं होंगी, सिचुएशन होंगी जो शायद आपको फिर से पीछे धकेलने की कोशिश करें या पीछे खींचने की कोशिश करें, है ना। फिर भी फिर भी ना रुकना और अपनी जो गोल है, आपकी जो सही अच्छे नीयत, अच्छे इंटेंशंस हैं, अच्छा व्यवहार है, उसके साथ आगे बढ़ते जाना, यही आपको आपके लक्ष्य तक, गोल तक पहुंचाता है, है ना। अब देखो यहाँ पे एक तो ये है, कुछ लोगों के लिए सिंपल गोल्स होते हैं, जैसे स्टूडेंट्स के लिए, बिजनेस पर्सन के लिए, या आप कहीं एम्प्लॉय हैं तो वहाँ पे, या करियर में, है ना, या अगर कोई अच्छा लाइफ पार्टनर मैनिफेस्ट करना चाहता है या बेबीज़ मैनिफेस्ट करना चाहता है वो, या फिर कुछ लोग यहाँ पे हैं जिनकी सब कुछ है, अच्छा पैसा है, स्टेबिलिटी है, लाइफ पार्टनर है, बच्चे, फिर भी आपको फुलफिलमेंट नहीं फील हो पा रहा है, और उसका कारण ये है कि बाहर की परिस्थितियाँ। तो यहाँ पे शिव जी आपसे ये कहना चाहते हैं कि आपको यहाँ पे चीज़ों को गौर से देखने की ज़रूरत है। चीज़ें जैसी दिख रही हैं वैसी है नहीं। हो सकता है आपको अपनी और पास परिस्थितियों में बहुत पेन दिख रहा है, या धोखा दिख रहा है, या नफ़रत दिख रही है, या दुख दर्द पीड़ा दिख रही है, है ना। लेकिन यहाँ आपको गौर से समझना होगा कि ये सब चीज़ें आपसे बाहर हैं, आप इन सब चीज़ों से अछुए हो, है ना। ये चीज़ें आपको टच भी नहीं कर सकती, ये सारी चीज़ें आपको आप पर बेअसर हैं, है ना।
ये चीज़ आपको ध्यान से देखने और समझने की ज़रूरत है। अगर आप दो पल मन की शांति से बैठेंगे या जिस भी भगवान को आप मानते हैं, अगर आप डेली मेडिटेशन पूजा करते हैं, तो वहाँ पे बैठ के एक बार सोचो कि कैसे ये सब चीज़ें आप पर बेअसर हैं, आप इन सब चीज़ों से दूर हैं, साफ़ हैं, सुरक्षित हैं, है ना। और इसके साथ साथ अगर आपको ऐसा लग रहा है कि कि आप बंधन में हैं, तो यहाँ पे आपको देखना हो चीज़ें जो अगर आपको बंधन लग रहा है वो बंधन नहीं है, वो सिर्फ एक भ्रम है, बल्कि असली पावर तो आपके हाथ में दे रखी है भगवान ने। और असली पावर क्या होती है? असली पावर ये है कि आपके पास आपकी खुद की एनर्जी है, आपके पास भगवान ने आपकी उम्र दी है, टाइम है, एनर्जी है, ठीक है। आप ज़्यादा कुछ बड़ा नहीं कर सकते तो ये टाइम और एनर्जी को सही जगह लगा सकते हो। किस सही जगह? सही जगह मतलब कि अच्छा काम करने में। अगर कुछ काम कर भी नहीं सकते, अगर आप घर से बाहर नहीं जा सकते, कुछ ऐसा बड़ा काम नहीं कर सकते, तो भगवान की भक्ति से बड़ा काम कुछ नहीं होता है, जो कि आपकी एनर्जी को इतना पावरफुल बना देगा कि आप खुद फुलफिल्ड फील करेंगे इस एम्प्रेस की तरह, है ना। और आपको खुद जो छोटी-छोटी परेशानियाँ, जो आपको लगता है कि सब कुछ होने के बाद भी क्यों एक अधूरापन है, वो आपको नहीं फील होगा अगर आप भगवान की भक्ति ही करते हैं तो, है ना। और उसके साथ साथ आपको यहाँ पे देखना होगा कि आपके और पास कुछ ऐसे लोग हैं, परिस्थितियाँ हैं इस समय जो आपको दोहरा चरित्र दिखा रहे हैं यहाँ, या फिर ऐसा लगता है कि दो मुँहे लोग हैं यहाँ पे, मतलब कि आपको समझ नहीं आता है कि इन पर विश्वास किया जाए या नहीं किया जाए। मतलब कि बिल्कुल ही नंबर वन के सेल्फिश लोग आप इस वक्त एनकाउंटर कर रहे हैं, देख रहे हैं, है ना। तो यहाँ पे आपको शिव जी कह रहे हैं कि ये सारी परिस्थितियों से आप खुद को जज मत करिए, खुद को मत बदलिए, है ना। आप याद करिए कि ये लोग भले ही आपको कितना ही गलत बोलें, गलत समझें या आपको ऐसी टॉर्चर या ताने मारें या सुनाएं, लेकिन आप अपनी असलियत पहचानिए कि असलियत में आप कैसे इंसान हैं। खुद से पूछिए क्या सच में आप ये बातें सुनना डिज़र्व करते हैं, क्या सच में इनकी बातों में कोई मतलब है या इन लोगों की बातों में कोई भी सच्चाई है। जब आप खुद से सवाल पूछेंगे ना तो आपको खुद ही आपके अंदर की जो सच्चाई है, आपके अंदर की आत्मा है, वो जवाब देगी कि कौन सच्चा है, कौन झूठा है, किस किन के शब्दों का मतलब है और किन के शब्दों शब्दों में मतलब नहीं है, सिर्फ और सिर्फ वो एक पर्सनल उनकी जेलसी है या हेट है, नफ़रत है, है ना। तो यहाँ पे आपको शिव जी यही कह रहे हैं, इससे पहले कि आप इन लोगों की बातों को अपने दिल से चिपकाएं या अपने ऊपर लागू करें, उससे पहले सवाल करो क्या इनके बातों में सच्चाई है, क्या आप सच में आप ऐसे इंसान हैं कि ये ऐसी बातें आप पर लागू होंगी? नहीं ना। बल्कि आप ये देखिए, मुझे यहाँ पे ऐसा लगता है कि रिसेंटली आप अगर अपने आप को बहुत ज़्यादा डाउट में महसूस कर रहे हैं या अपने बारे में ही आपके मन में नेगेटिव बातें, थॉट्स भर दी गई हैं, तो आपको ये याद करना होगा, अभी कुछ टाइम पहले आप लगभग तीन हफ्ते या डेढ़ महीने पहले आप कुछ लोगों से मिले थे या कुछ फीमेल फ्रेंड्स से मिले थे या कहीं सोशल गैदरिंग हुई थी, है ना, जहाँ मतलब एक सामाजिक तौर पर आप मिले थे सबसे, वहाँ याद करिए कि लोगों का कैसा ट्रीटमेंट था आपके लिए। जहाँ आप इन दो मुँहे लोगों से अलग हटकर आप कहीं गए थे, वहाँ पे क्या लोगों का एक रिएक्शन था आपके लिए, पॉजिटिव रिएक्शन था। वो लोग आपसे काफ़ी घुल मिल कर बात कर रहे थे और घुल मिलने के साथ साथ वो काफ़ी कंफर्टेबल थे। वो फ्रेंड्स या जो आपके कॉलीग्स थे या जो जिन लोगों से आप मिले थे, वो काफ़ी आपके साथ कंफर्टेबल, सेफ और पॉजिटिव फील किए थे, है ना। तो ये चीज़ याद रखो कि ये आपकी सच्चाई है, वो है आपकी रियल एनर्जी, है ना। तो आपको क्या है, सिर्फ ऐसे एक दो लोगों की बातों में आकर अपनी अच्छाई को बुराई में या फ्रस्ट्रेशन में नहीं बदलना है, है ना। तो शिव जी यही कह रहे हैं कि बाहर देखो चीज़ें चाहे कैसे भी हो, और आपको ये समझना है कि आप जो हो, आप ऐसे इंसान हो जो एक बहुत ही आगे चल रहे हो, इन लोगों से आगे चल रहे हो, इन लोगों से डिफरेंट आपका नज़रिया है, रास्ता है, या आप डिफरेंट आपके जो कहते हैं ना एक माइंडसेट पर चलते हो आप। इसलिए आपको थोड़ा यहाँ पे इन जिन लोगों के साथ आप इस समय हैं, आपको थोड़ा सा मन मुटाव है या कुछ ऐसा आपको ऐसा लगता है कि ये लोग आपका नुकसान कर रहे हैं, वो इसलिए क्योंकि जो आपकी समझ है या जो विचारधारा आप लेकर चलते हो वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल विचारधारा है। और वो इतना देखो, जिस माइंडसेट पर आप चलते हो ना, हर किसी के बस की बात नहीं है ऐसी थॉट्स लेकर चलना, क्योंकि ये सब जैसा आपका माइंडसेट है, जितनी ऐसे ऑनेस्टी के साथ, ईमानदारी के साथ चलना और बात करना और चलना, ये कोई आग से जूझने से कम नहीं है, है ना। तो इसमें बहुत ही ज़्यादा हिम्मत लगती है और बहुत सच्चाई के साथ चलने में बहुत हिम्मत लगती है, जो कि शायद आपके और पास के लोगों में नहीं है। तो वो लोग आसान रास्ता चुनते हैं, जो कि एक दूसरे पर आरोप लगाना, दोष करना, दोषारोपण करके बच जाना। लेकिन आप ऐसे इंसान हो, आप सच्चाई के साथ चलते हो और इसी वजह से आपको इतना कठिन बनाते जा रहे हैं ये लोग और ज़्यादा आप पर आपको नफ़रत करते हैं या ऐसी सुनाते रहते हैं बातें, है ना। पर आपको क्या है, कोई देखो बाहर से कितना भी सुनाए, बाहर के लोग तो वो अपने ओपिनियन बोलेंगे जैसी उनके माइंडसेट है, है ना। आप देखो किसी की ओपिनियन जैसे अगर वो है वो तो उसकी पर्सनल है, लेकिन इसके साथ साथ खुद से पूछिए कि आपकी क्या ओपिनियन है अपने बारे में, आपकी क्या ओपिनियन है इन लोगों के बारे में, आप क्या सोचते हो अपनी लाइफ के बारे में, आप क्या सोचते हो इन लोगों के बारे में, आप क्या सोचते हो अपने निर्णय ले, ले निर्णय जो आपने लिए अभी तक जीवन में उसके बारे में, आप क्या सोचते हो अपनी चॉइसेस के बारे में, है ना, कि आप क्या करना चाहते हो, क्या कर रहे हो, क्यों कर रहे हो, है ना। तो इन सब चीज़ों में जब आपको पता चलेगा कि आपकी क्या ओपिनियन है, जब आपको अपना खुद का नज़रिया मिल जाएगा तो इन लोगों की जो बातें हैं, इनका जो नज़रिया है वो आपको बिल्कुल बेमतलब लगेगा। तो यही शिव जी आपसे कह रहे हैं, जितना ज़्यादा आप अपने अंदर के सत्य के साथ कनेक्टेड रहेंगे, जितना ज़्यादा आप अपने इनर ट्रुथ से कनेक्टेड रहेंगे, उतना ज़्यादा आप अपने आप में एम्परस फील करेंगे और चीज़ें आपके लिए अबंडेंस में बदल जाएंगी। तो यही शिव जी का आपके लिए संदेश है एंड I hope Shiv जी की कृपा आप पर बनी रहे। कोई भी ऐसे संकट या मुसीबतें हों वो आपसे दूर रहें और आप हमेशा अपने एनर्जी में कंफर्टेबल रहें। एंड अगर आप मेरे चैनल से पर्सनल टैरो रीडिंग लेना चाहते हैं या जो हवन सर्विसेज हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल काली माँ हवन, दुर्गा माँ हवन, शिव जी के भी हवन अवेलेबल हैं, विष्णु हज़ार नाम हवन, ऐसी अन्य प्रकार के और हवन और पूजा सेवाएं उपलब्ध हैं। अगर आप लेना चाहते हैं तो जो व्हाट्सएप नंबर है वो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आप व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट करके अपने लिए ये सर्विसेज की बुकिंग ले सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद मेरे चैनल पर बने रहने के लिए। मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में।